हर्याना में मंत्री बनने के लिए 15 MLA शोर्ट लिस्ट BJP High Command ने प्रोफाइल मंगवाई इन में से 7 मंत्री और एक डिप्टी स्पीकर रह चुके हैं नमश्कार आप देख रहे हैं The Local News मैं हनी शर्माज आपको बताऊंगी हर्याना में मंत्री बनने के लिए वो कौन से 15 MLA है जो शोर्ट लिस्ट किये गए है जिनकी प्रोफाइल मंगवाई गई है हर्याना में नई सरकार के लिए भाजपा के केंद्री और नेत्रतव ने कवायत तेज कर दी है मंत्री मंडल के लिए 15 विधायकों के नाम शोर्ट लिस्ट किये गए है इन विधायकों में से 7 मंत्री और एक डिप्टी स्पीकर रह चुके है केंद्री नेत्रतव के नाम को अंतिम रुप देने से पहले इनमले की प्रोफाइल भी मंगवाई गई हर्याना में मिनिस्टर बनने के लिए जो चहरा शोर्ट लिस्ट किये गए हैं उनमें नायब सैनी, आनिल विज, राव नर्बीर सिंग, विपल गोयल, मूलचन शर्मा, कृष्ण गहलावत, कृष्ण डाल पमार, हर्विंदर कल्यान, रणबीर गंगवा, महिपल धांडा, बिमला चोधरी, लक्षमन यादव, धनश्याम सर्राफ, आर्तिर राव और शूति चोधरी शामिल है, आठ अक्तूबर को विधांसवा चुनाव का रिजल्ट आया था, भाजपा ने 48, कॉंग्रेस न 37, इनालो ने 2 और 3 निर्दलिये ने जीत दर्ज की थी, 3 निर्दलिये मुख्य मंतरी, डॉक्टर मोहन यादव, अब्जर्वर के तोर पर मौजूद रहेंगे, सिल्सेवार ढंक से आपको बताएंगे, किसकी दावेदारी क्यों मज़ब, सबसे पहले आनिलविज, हर्याना में इस बार विधानसवा में सबसे सीनियर आनिलविज होंगे, इसकी वज़े ये है कि ये ऐसे पहले विधायक बने हैं, जिन्होंने साथ बार लगातार विधानसवा चुनाव जीता है, मनुहरलाल खटर के कारेकाल में सेकंड पोजिशन पर रहे हैं, हलाकि नायब सैनी के कारेकाल में उन्हें मंतरी मंदल में शामिल ही नहीं किया गया था, ल चिंदर कल्यान के रोड समाज से आते हैं, प्रदेश की घरोंडा सीट से, इन्होंने जीत दर्ज की है, 2019 में भी चुनाव जीत कर विधानसवा पहुंचे थे, लेकिन मंतरी मंदल में शामिल नहीं किया गया था, मनुहरलाल खटर के बार नायब सैनी के कारेकाल में मंतरी मं में शामिल नहीं हो पाएते, इस बार इस समाज को भी जेपी नहीं सरकार में प्रतिनी धित देना चाहती है, इसलिए दावेदारी मजबूत है, ये पूर्प सीयम और केंद्रिया मंतरी मनुहरलाल खटर के करीबी माने जाते हैं, फिर आते हैं क्रिशनलाल पहुंवार बतो में पंवार की मजबूत दावेदारी है, इसके साथ ही पूर्प सीयम, मनुहरलाल खटर भी इनके काफी करीब ही है, फिर आती है आरती राव, राव इंदर जीत सिंग की बेटी, आरती राव ने अटेली से चुनाव जीता है, पिछले तीन चुनाव में, अटेली में भाज समुदाय से आते हैं, 2014 में चुनाव जीत कर, कैबिनेट मंतरी रह चुके हैं, हलाकी, फरीदाबा सांसत किशन पाल, गुजर के मद बेदो के कारण, टिकेट कार्ट दिया गया था, इस बार सीधी हाई कमान में पकड़ होने के कारण, इनको टिकेट मिला, इसके साथ ही नए मंतरी बनाया गया था, अपने छोटे से कारेकाल में काफी एक्टिव दिखाई दिये थे, जिसके बाद भाजपा नहीं ने तीसरी बार फिर से टिकेट दिया था, धांडा की सबसे बड़ी बात ये है कि इनके ऊपर अभी तक कोई भी ब्रस्टाचार आरोप नहीं लगे है फिर आते हैं मूलचन शर्मा भाजपा में भ्रामनों के सबसे बड़े चहरे के रूप में पंडित रामबिला शर्मा का नाम आता था, लेकिन 2019 में उनके चुनाव हारने के बाद उनके ही रिष्टेदार वललब घट से विधायक मूलचन शर्मा कोमन हुलाल खटर के दूसर बड़ी वज़ा, इस बार के चुनाव में भ्रामन वोटर्स का एक तरफा जुकाव भाजपा की तरफ रहना भी है, फिर आते हैं कृष्णा गहलावत, राई विधानसवा सीट पर कृष्णा गहलावत ने जीत दर्ज की है, यह सीट पूर्प सीम पूपेदर सिंग उड़ का गड़ मानी जाती है, जाट समुदाय से आने वाले कृष्णा गहलावत उनिस्सोच्यानवे में बंसिलाल सरकार में मंत्री रह चुके हैं, भाजपा सोनी पर रोतक और जजजर की जाट बल्ट में अपना अधार बढ़ाने के लिए उन्हें क्याबिनेट में जगा दे सक इसके बाद वे अपनी मा किरन चोधरी के साथ बीजेपी में शामील हो गई, तो शाम पर बंसिलाल परिवार का खासा प्रभाव रहा है, इससे पहले किरन चोधरी इस सीट से लगातार जीत हासिल करती रही है, उन्हें आप राज्या सभा भेज दिया गए है, ऐसे में शू सब्सकार में उन्हें स्पीकर या डिप्ट स्पीकर की जिम्यदारी दी जा सकती है, धन्शाम सर्राफ, बीवानी से लगातार चार बर विधायक है, 2014 में केंद्रे मंत्री मनोरल खटर के कारेकाल में, राज्या मंत्री रह चुके हैं, वैश्या समाथ से आते हैं, बीजेपी हैं, पूरे इलाके में राव नर्बीर ही इकलोते ऐसे नेता हैं, जिन्होंने अपने दम परना केवल हाई कमान से सीधे टिकेट हासिल की, बलकि इस इलाके में सबसे बड़ी जीत भी दर्ज की, नर्बीर सिंग 2014 में मनोरल खटर की सरकार में पावरफुल कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं, उनके सीधे आई कमान से अच्छे समन्ध है, उनकी कैबिनेट मंत्री के पद पर दावेदारी काफी मजबूत है, इसकी दूसरी वज़ा, उनका राव इंदर जित सिंग के साथ विरोधी होना भी है, दस विधायकों में, राव इंदर जित सिंग के धूर व बिमला चोधरी के दावेदारी इसलिए भी मजबूत है क्योंकि वेज जाती है संतूलन के हिसाब से राव इंदर जित सिंग के कोटे में वह फिट बैट थी है इसके अलावा उन्हें विधायक रहते हुए प्रशाश्निक अनुभव भी है फिराते हैं लक्षमन यादव सब्सक्राइब के पक्षमें पड़ा 2019 में बले ही रेवाडी सीट पर भाजपा जीत दर्ज नहीं कर पाई लेकिन 2014 में यहां पहली बार कमल खिला था हायरवल बेल्ट की राजधानी कहेज जाने वाले रेवाडी को पिछले दस सालों में मंत्री पर नहीं मिल पाया ऐसे में लक्षमन सिंग यादव के नाम पर राव इंदरजित सिंग भी श्तहमती जता सकती हैं खेर आपका हर्यान सरकार में बनने वाले नई मंत्री मंडल को लेकर क्या कुछ कहना है कमेंट्स में लिकर जरूर बताइए अपने विचार हमसे जरूर साजा कीजिए और देश दुनि अलाओ रांट हर्याओ लेवर्याओव और गाले झाले टाव लाद बनने विचार हमसे खीजिए एमसे जरूर जलाओ़ सब्सक्राइब साजाब आपका लिए यहाँ उना हमसे नई पनाष जल्याओ़ मत्याओव बनने गण